एलो फ्रंट्स लॉंग टर्म इंवेस्टमेंट यूज केस में जो फंड आज हम डिस्कुस करेंगे वह है रिलायंस वीजन फंड रिलायंस वीजन फंड रिलायंस मिचल फंड हाउस का है और यह लॉंच हुआ था अक्तूबर 1995 में रिसको मेंटर पर यह मॉडरेट क्ली हाई है रिस्क्रेट हाई है रिटर्न ग्रेट के अवरेज है जो फैन इंडेट है मतलब कभी पैसा डाल सकते हैं और निकाल सकते हैं सब्सक्रेट है जो कि बहुत ही अधिशार रिठान है मिनमम इसमेंट पाजार का है अडिशनल एक जार और साइपी आप सौ रुपए से भी स्टार्ट कर सकते हैं इसमें भी एक्जिट लोड अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तो एक परसेंट का एक्जिट लो ऑचे अलजिए व जासे ही मार्केल नॅज अपर नीचे हुआ है मिद्सक्राइं पर नीचे गया है अ बिद्सक्क्राइब के अचले कि सब्सक्राइब पए 12 टक गहिГा पाँ इन वी ए drinking अम को देजिए नवी पान्सु तक गही है आ है तो अब देखते हैं कि जैसे आज करेट में इसकी इन नीवी 523 रुपय है यानि कि पिछले 21 साल में 52 टाइम्स कर दिया है इसने जो भी पैसा लगाया रहा होगा उस टाइम किसी ने अगर लांच के टाइम पे किसी तो आज पांच से जएड़ा होती ओर एक लगाया होता तो वह भावन लाक से जएद वोता इसी दोसे दुस लाक लगाया होती है तो आज पांच क्रौम से जएदा होते पाइप उइंट्टि क्रूट तो काफी अच्छा मनलब मौर्दन 52 टाइम्स किया है 21 साल में इस संद में तो उस हिसाब से काफी अच्छा फंड है और वैली देखिए कि अगर आप यही पैसा यहां एक अच्छा जेंना कि श्राइब भी थे जिसमें आपको 8% का रेटर्न मिलता है तो यह एक तो यह पाँ जर्व ज़या हुँता दस जरुकर एक लाग का फाइंट्रीलाइक सब्सक्राइब दस लाग सब्सक्राइब ने तो अंतर देखिए कि ने सांक्राइब कहां पे तो दस गुने से भी ज्यादा का फरक है रिटरंड में आयोप आपको यह समझ में होगा कि क्यों अपना लांग टर्म का पैसा कोई पैसा जो आपको साथ साल आठ साल दस साल से ज्यादा के लिए इन्वेस्ट करना है जैसे बच्चों की प्राइब के लिए उसका कोई वैसा वह लांग टर्म में ही अच्छा रिटरंड देगा और आपके लिए पैसा जनरेट करेगा और बैंक एफडी तो आपका इंफलेशन भी सईसे बीट न अपना लांग टर्म का पैसा इसी बैंक एफटी में रखके उसकी वैलिएशन उसकी वैली कम ना करिए आपको यह वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक कीजिए अगर आपको कुछ कुछ नहीं तो नीचे कमेंट करिए और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन टे क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि जो भी मैं आई वीडियो डालूंगा वह आप तक पहुंच आएगा थेंक यू